Hello friends, welcome back to my channel. So friends, क्या आप अपने चेहरे के अनचाहे बालों से परेशान हैं और कोई ऐसी घरेलू होम रेमेडी ढूंढ रहे हैं जो आपको मिनटों में रिजल्ट दे और उस रेमेडी के इस्तेमाल से आपकी स्किन पर किसी तरीके का डैमेज भी ना हो और आपका टाइम एंड पैसा दोनों सेव हो, तो ये वीडियो आपके लिए। सो आप इसको वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की जो ये होम रेमेडी है फ्रेंड्स, इसे बहुत ही आसानी से हम बना सकते हैं। लाइव प्रूफ मैं आपको करके दिखाने वाली हूँ कि किस तरीके से आप अपने बॉडी का किसी भी पार्ट का हेयर या फिर अपने अपर लिप्स, कान के आसपास जो बाल आ जाते हैं उनको ईजिली रिमूव कर सकते हैं। जो लोग ये कहते हैं कि इस रेमेडी ने काम नहीं किया, फ्रेंड्स मैं दावा करती हूँ कि इस रेमेडी को जिस मेथड से मैंने बनाया है और अप्लाई किया है और facial hair removal करके दिखाया, आप भी सेम इसी मेथड से करेंगे तो आपके अनचाहे बाल मिनटों में दूर होंगे। सो, पूरी प्रोसेस को जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड इस तरीके की रेमेडीज आप देखना पसंद करते हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं Vibha इस चैनल पर स्किन केयर से related easy and effective home remedies आप सभी के साथ शेयर करती रहती हूँ जो हमारी स्किन एंड हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं। सो, बिना देरी करते चलिए आइए फटाफट से अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी को बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है एक पैन और उसमें फ्रेंड्स मैं आधा गिलास के करीब ऐड कर दूंगी पानी। तो यहाँ मेरा गिलास जो है छोटा है, तो उस हिसाब से आप इस अपने वैक्स की जो क्वांटिटी है वो सेट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम जो फ्लेम जलाएंगे गैस की और उसे एकदम सिम में कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद फ्रेंड्स जब तक ये पानी थोड़ा गर्म होता है उसके बाद फ्रेंड्स हमें लेना है एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा, यानी कि जिंजर, जो कि हम सभी के घर में होती है, चाय में इस्तेमाल होती है। उसके बाद फ्रेंड्स आप देखेंगे कि ये पानी जो है वो गर्म होने लगेगा, तो उसमें आप एक बड़ा चम्मच के करीब ऐड कर देंगे चीनी। तो जिस हिसाब से, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको वैक्स बनानी है, हेयर रिमूव जितने पोर्शन के करने हैं उस हिसाब से आप इसकी क्वांटिटी सेट कर सकते हैं। यहाँ मैं थोड़ी सी होम रेमेडी आपको बना के दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड जब तक ये चीनी पानी में घुलती है, गर्म होती है, तब तक ये जो अदरक हमने अच्छे से वॉश किया था उसको हम कद्दूकस कर लेंगे और कम से कम पाँच से सात के करीब हम इसकी अदरक की रस की ड्रॉप्स निकाल लेंगे इस तरीके से कद्दूकस करके। ठीक है फ्रेंड्स, अदरक के रस में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारे चेहरे के दाग धब्बों को कंट्रोल करते हैं। ये फ्रेंड्स चेहरे पर होने वाले एक्ने को भी रोकते हैं। वैक्सिंग के दौरान स्किन पर बहुत ज़्यादा दाने रैश हो जाते हैं तो उन्हें भी ये कंट्रोल करते हैं। तो इसके बाद फ्रेंड्स जो अदरक की जूस है वो हम इस मिक्सचर में ऐड कर देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स ये रेमेडी हमें तब तक पकानी है जब तक ये जमने ना लग जाए, गाढ़ा ना हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद हम आधा चम्मच के करीब इसमें ऐड करेंगे लेमन जूस, जो कि स्किन पर वाइटनिंग का काम करेगा, साथ ही स्किन पर ब्राइटनिंग भी करने वाला है। तो फ्रेंड्स साथ ही साथ इसको हमें चलाते भी रहना है, क्योंकि जो चीनी है ना वो जल्दी ही जमने लगती है। तो देखिए मैं यहाँ इसे चलाती जा रही हूँ, बिल्कुल भी रुकना नहीं है, बिल्कुल सिम फ्लेम आपको कर देना है और आप देखेंगे किस तरीके से इसमें बबल्स आने लगेंगे। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका एक थिक सा पेस्ट सा बन जाए, जैसे कि चाशनी, गाढ़ी चाशनी हो जाती है ना, कुछ उस टाइप से हमें इसे बनाना है। मार्केट में मिलने वाली वैक्स फ्रेंड्स काम तो बहुत अच्छे से करती हैं, लेकिन उनके क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं ये हमें ट्राई करने के बाद ही पता लगता है। लेकिन इस तरीके की होम रेमेडी से आप अपना facial hair, बॉडी का किसी भी पार्ट का हेयर रिमूव करेंगे तो आपको किसी तरीके का स्किन पर डैमेज भी नहीं होगा और स्किन काली भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो लेमन है वो स्किन पर व्हाइटनिंग का काम करेगा, सारी टैनिंग को भी दूर करेगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को जब मिक्स कर लेंगे ये गाढ़ा होने लगेगा, तो उसमें आप आधा चम्मच के करीब ऐड कर देंगे नमक, यानी कि सॉल्ट। ये क्या करता है फ्रेंड्स, स्किन को बैक्टीरिया फ्री बनाता है, स्किन पे के पोर्स को डीप क्लीन भी करता है, साथ ही साथ जब आपका हेयर रिमूव होता है तो बहुत ही अच्छे से स्किन पर ये काम करता है। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप देखेंगे कि ये रेमेडी आपकी गाढ़ी हो जाएगी, बहुत अच्छे से जमने लगेगी, आपको इसे हैंड टू हैंड चलाते रहना, आपको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। पूरी प्रोसेस मुश्किल से दस मिनट ही लेगी आपकी इस रेमेडी को बनने में। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये जो रेमेडी है, ये जो मिक्सचर था मेरा गाढ़ा हो गया है। और फ्रेंड्स इसको फिर हम सिम फ्लेम से निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं होने देंगे वरना ये जमने लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से ये रेमेडी बनके तैयार हुई है। और थोड़ी देर में ही फ्रेंड्स आप और देखेंगे कि रखे रखे भी ये रेमेडी गाढ़ी होने लगेगी। तो आप देख सकते हैं अभी ये गर्म है, मैंने इसे फिंगर पे अप्लाई करके देखा और इसे देख रहे हैं आप तार बन रही है, एकदम जम सा जा रहा है, बिल्कुल वैक्स की तरह हो गया है। तो इसी वैक्स के थ्रू ही फ्रेंड जो होता है facial hair, जो हमारी स्किन का हेयर ईजिली रिमूव हो जाता है। तो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि इस रेमेडी ने तो काम ही नहीं किया, इससे तो ऐसा होता ही नहीं है। फ्रेंड्स मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि चीनी की चाशनी इस तरीके से आप बनाएंगे एंड अपनी स्किन पर अप्लाई करेंगे, देन रिमूव करेंगे तो आपका हेयर हंड्रेड परसेंट रिमूव होगा और साथ ही उसकी जो हेयर ग्रोथ है वो भी स्लो डाउन होगी। एक महीने की गारंटी तो फ्रेंड्स मैं आपको दे ही सकती हूँ कि इस तरीके से आप वैक्स करेंगे तो डीपली हेयर रिमूव होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको अपने अपर लिप्स रिमूव करके दिखाने वाली हूँ। तो जब आप इस वैक्स को अपने अपर लिप्स रिमूव करने के लिए अप्लाई करेंगे तो स्किन को बहुत अच्छे से साफ कर लेंगे। स्किन पे किसी तरीके की गंदगी नहीं होनी चाहिए, स्किन पर बिल्कुल भी चिपचिपाहट नहीं होनी चाहिए, मीन्स कोई भी मॉइस्चराइजर नहीं लगाना चाहिए। तो फ्रेंड्स उसके बाद आप देखेंगे कि ये रेमेडी रखे रखे इतनी गाढ़ी होगी और इसे हमें थोड़ी सी गुनगुनी कर लेना अगर ये बहुत ज़्यादा जम जाए। उसके बाद फ्रेंड्स फिंगर की हेल्प से आप अपने हेयर वाले पोर्शन पे इस तरीके स्प्रेड करते हुए आप इसे ट्राई करेंगे। फ्रेंड्स जब आप इस रेमेडी को ट्राई करेंगे तो फुल इसी पे ही आप ध्यान देंगे, कोई और काम बीच में नहीं करिएगा, वरना ये तुरंत जो चीनी की वैक्स है ये जमने लगती है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इस तरीके से अपना जहाँ का भी हेयर हटाना चाहते हैं, अंडर आर्म्स, लेग के हेयर्स, हैंड्स के हेयर या फिर फुल facial hair, तो आप इस तरीके से इस रेमेडी को अपनी स्किन पर लगा लेंगे। हल्का सा डैब डैब करेंगे, या, या आपको बहुत ज़्यादा चिपचिपाहट फील हो रही है तो थोड़ा सा टेलकम पाउडर का भी यहाँ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसके बाद एक मिनट आप इस रेमेडी को लगा रहने दीजिए और इस तरीके से आप इसको निकालेंगे, एकदम रबड़ की तरह ये निकल के बाहर आएगी और इसी के साथ जो आपका facial hair है, आपके जो अपर लिप्स है वो निकल के बाहर आ जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको वीडियो में करके दिखाया, सेम आपको ऐसे ही इसे रिमूव करना है। फिर इस रेमेडी को ही फ्रेंड जो ये बन गया है बॉल सा, इसी की हेल्प से ही आप जो बची कुची आपकी वैक्स स्किन पर रह गई उसको भी डैब डैब करके निकालेंगे तो जो कुछ बचा कुचा हेयर है वो भी निकल जाएगा और ये रेमेडी भी एकदम से बाहर आ जाएगी। तो बिल्कुल भी मैसी प्रोसेस नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से आप अपने facial hair को घर की चीज़ों से ही रिमूव कर सकते हैं, वो भी बिना स्किन को किसी तरीके का हार्म पहुंचाए, डैमेज पहुंचाए। सो फ्रेंड, जब आप इस वैक्स कर लेंगे तो एक वेट हैंकी की हेल्प से चाहें तो आप गुनगुना पानी का भी इस्तेमाल यहाँ कर सकते हैं, अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन कर लेंगे ताकि जितनी भी चिपचिपाहट है आपकी स्किन पर से ईजिली हट जाए। और उसके बाद स्किन को मॉइस्चराइज करना फ्रेंड आप बिल्कुल नहीं भूलेगा, क्योंकि इस टाइम पर स्किन थोड़ी सी ड्राई होने लगी है, मौसम बदल रहा है और यहाँ हमने वैक्सिंग की है, हमारे हेयर जो है वो डीपली रिमूव हुए हैं, पोर्स जो होते हैं वो ओपन हो जाते हैं तो उन्हें लॉक करना भी बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो इस तरीके से आप घर में वैक्सिंग करेंगे, स्किन केयर करेंगे तो आपकी स्किन काली भी नहीं पड़ेगी, स्किन पर किसी तरीके का डैमेज, रैशेज भी नहीं होंगे और जो आप कम से कम इस तरीके की वैक्सिंग करने के बाद महीने भर के लिए फ्री हो जाने वाले हैं। तो इस तरीके से मैंने तो कर लिया अपने अपर लिप्स रिमूव। आपको मेरी ये रेमेडी कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा एंड वीडियो को यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। सो रेमेडी बहुत ज़्यादा असरदार है, आप भी इसे जरूर ट्राई करिएगा।
सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की ये होम रेमेडी, आज की ये वैक्स आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। सो आप भी वीडियो देखते ही अनचाहे बालों से छुटकारा पाने के लिए इस रेमेडी को जरूर ट्राई करिएगा। एंड वीडियो को यहाँ तक देखा है, वीडियो का कोई भी पार्ट अच्छा लगा हो, वीडियो से कोई भी इंफॉर्मेशन मिली हो तो प्लीज़ मेरे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे और मोटिवेट करता है कि मैं आप सभी के साथ इस तरीके की रेमेडीज शेयर और करूँ। सो फ्रेंड, हर वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जरूरतमंदों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि वो भी इस रेमेडी का फायदा उठा सकें। एंड साथ ही चैनल पर यदि आज पहली बार विजिट किए हैं या फिर आज आप मुझे पहली बार देख रहे हैं या फिर डेली देखते हैं लेकिन चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं Vibha इस चैनल पर स्किन केयर से related easy and effective home remedies share करती रहती हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो को अब यहीं करती हूँ। जल्दी मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखेंगे, खुश रहेंगे। Thank you for watching, bye bye.